बिस्मिल्लारमान रहीम वालकम टू दो वीडियो सेशन केंट पॉब्लिशर्स तोड़े वीडियो स्टार नीव चैप्टर बट विफोर स्टार्टिंग नीव चैप्टर आपके पास प्यारे बच्चो साइंस टू की बुक होनी जरूरी है और समर पेक चुंके समर वेकेशन हैं और आप लोगों ने जो साइंस में एक्टिविटीज करनी है जो कॉंसेप्ट सीकने हैं उनके साथ जो रिलेटिट क्वेशन है आपके समर पेक में वो आप लोगों ने साल्फ करने हैं हाँ और कंप्लीट अंडरस्टेंडिंग के लिए ज्यादा बहतर होगा अगर आप के पास वर्क बुक भी हैं क्योंके दीज आर क्लोजली कनेक्टेड जितनी कॉंसेप्ट आपके किताब में हैं बुक में हैं वर्क बुक में उनके सारी वर्क शीट्स और एक्टिविटीज महुजूद हैं अगर हमें जरूरत पड़ी तो आप अपने पैरेंस की मदद से अपनी हैं बुक में अगर यह किता कि में हम प्लांट यूज पर भूज करते हैं ऑनको हम यूज वार्टर कम कर विस उद्टेह उनको तो यह अगला यूजग हैं वो यह है के पानी आता कहां से हैं हमारे पास इतना सारा पानी कहां से आता है so this is very interesting so my dear students let me tell you before anything else के जमीन के ओपर जो 71% एरिया है वो क्या है that is water यही वाटर सब्सक्राइब जमीन पे बहुत ज्यादा पानी है और सिरफ 29% इसमें अर्थ है यह साइल है बाकी सारा का सारा पानी है इतना ज्यादा पानी आला ने दिया है और इसकी इंपॉर्टस भी ज्यादा है so my dear students let's just have a look my dear students just have a look on the text water comes from earth in the form of rain and snow some of the rain water collects in ocean seas and rivers some of it seeps in the soil it gathers in empty rock space and is called underground water snow falls on the mountains it melts into water and make springs we use water from these resources to meet our daily needs तो प्यारे बच्चो एक बड़ा प्यारा सा डाइग्राम देखते हैं कि जिससे हमें यह पता चल जाए कि पानी आता कहां से हैं और किस तरीके से हमारे पास पहुंचता है प्यारे बच्चों see on this picture this is very interesting picture और आपको मैं बताओं यह फर्स करो कि यह जमीन है सत्य जमीन और देखें प्यारे बच्चों यहां तक जमीन पे क्या था यह खुश्की थी और यहां से क्या शुरू हो गया यह रिवर्स आ रही है आपको जो ग्रीन एरिया नजर आ रहे इस इस लैंड और जो आपको ब्लूम कलर में नजर आ रही है इस वाटर और यहां से completely this is ocean यहनी यह सारा का सारा का क्या है मेरे प्यारे बच्चों पानी है तो सबसे पहले इसको देखो this is sun यहनी sun rays पड़ती है जमीन पे और अर्थ पे भी पड़ती है और पानी पे भी पड़ती है और उससे यह पानी हवाँ में उड़ जाता है एवापुरेट हो जाता है तो यह पानी जब उपर वहाँ पे उपर कॉल्ड है आपको पता होना चाहिए मेरे प्यारे बच्चों जमीन पे तो हाट है लेकर उपर बहुत ज्यादा कॉल्ड है तो वह ज्यादा कॉल्ड यह पानी in the shape of vapors होते हैं तो उस कॉल्ड की वज़ा से यह vapors करीब आ जाते है जब वो vapors condense हो जाते हैं तो वो क्या चीज़ बन जाती है उससे बादिल बन जाते हैं clouds और जहां clouds होते हैं तो वहां क्या बरसती है मेरे प्यारे बच्चों ने शाबाश इट्स रेन तो यह बारिश हो गई और बारिश के नीचे आपको क्या नजर आ रहे मेरे बच्चों म के mountain के ऊपर ये बारिश और कभी कबार ज्याना टंड होती है तो उससे क्या बन जाता है ये बरफ आइस बन जाता है मेरे प्यारे बच्चों यहां पे जो बारिश नीचे आता है तो वो पहाडियों से सीधा springs की शेप में चोटे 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 springs होते हैं और वो बड़े springs मि के आपस में river बना देते हैं और बहुत सारे rivers आ आके ocean बना लेते हैं तो मेरे प्यारे बच्चों कुछ पानी जो इदर in the shape of ice जमा हुआ था जब temperature तोड़ा सा भड़ जाए तो वो भी melt होने शुरू हो जाता है और वो पानी आके सीधा दो रास्ते से या तो सीधा जाके ocean मे या ये पानी जमीन में नीचे चला जाता है आपको पता है कि soil में तोड़ा सा पोर्ज होते हैं और उसके अंदर ये नीचे और आपको ये भी पता होगा कि जमीन के नीचे जहां हम कड़े हैं उसको अगर हम नीचे डिक करते हैं तो वो जाके नीचे क्या है नीचे water है आप لوگوں نے कभी देखा है प्यारे बच्चों? कि कुछ लोग जब आप लोग कहीं से गुजरते हैं टो मेरे प्यारे बच्चों इस पिक्चर से हमें क्या मैला? कि ज्यादा तर हिस्सा जो तो जमीन का है वो पानी पर मुश्टमिल है हाँ जो पानी ऊपर चला जाता है वो उसके बाद क्लाउड्स में चेंज हो जाता है और क्लाउड्स से पिर क्या होती है रेन बनती है और रेन का पानी नीचे आके पहाड़ों पे जमीन पे और उससे स्प्रिंग बन जाते है स्प् प्रिट फॉर्दर के जो पानी हमें मिल जाए तो वो हम किस तरीके से यूज करते हैं और इसकी एहमियत क्या है तो लेट्स हेव ग्लांस अन्दा इंपार्टेंस आफ वाटर इंपार्टेंस आफ नेच्रल वाटर रिसॉर्सेज यानि जो आपने देखा उपर से पानी आ रहा था उन में क्या चीज़ एती मेरे बैरे बच्चों ऑशेंस भी देखे आपने रिवर स्प्रिंग्स भी देखे और कभी कवार ये ज्यादा पानी जब हमें फसलों के लिए चाही होता है तो इस पानी को मुख्तलिफ केनाल्स में हमारे फसले और जमीन में यहां पे मुख्तलिफ केती बाड़ी करते हैं पोदे हमने उगाय होते हैं तो ये पानी जो है मेरे प्यारे बच्चों ये जाके इसको क्या केते हैं इसको केनाल्स केते हैं और ये केनाल्स में यहां पे जाके हमारे अग्रिकशर लेंड पर जहांपे हमारे फसल उगाते हैं थे उसके लिए पानी आता है दूसरी चीज़ क्या है ये देखे हम इसको यूज करते हैं और उसके बाद लार्ज वाडर बाड़ी इस मुर्डरेट अफ दे एरिया जहां पानी हो तो आपको पता होगा समंदर के करीब का क्लाइमिट डिफरेंट होता है पानी की वज़े से हाँ इस रिवर में और ओश्यνज में काफी सारे हमें फिशे भी मिलती हैं सी फूड जिसको कहते हैं क्या कहते हैं उसको सी फूड कहते हैं और उसके बाद इस समंदर में आपको पता होगा शीप बहरी जहाज और मुख्तलिफ मुलकों के साथ इसको यानी हम यहां पे इसके अंदर शीप चाड़ा लेते हैं और बड़ी असानी से डिफरेंट कंटीस के साथ हमारा राबता रहता है अके माई इस्टुदेंट नाओ इस यूर टर्न और आप ने इस एक्टिविटी को परफॉर्म करना है मैं जस्ट आप रहते हैं तो वहां पे आपको कोई ओशन रिवर स्प्रिंग वगेरे नजर आते हैं फ्रम वेर इट्री से वाटर हां और अगर आप इस पे सोचें के ओशन के लिए पानी कहां से आता है मैंने आलेडी आपको बता दिया पूरे डीटेल से के स्प्रिंग्स में पानी आता है उपर से रेंज से यहां पे जो आईस होता है वो पेगल जाता है मेल्ट होकेस में आता है तो आप लोगों यह भी डीटेल से लिखना है मेरे प्यारे बच्चों कलेक्ट इन्फरमेशन अबाउट इट मेक अचार्ट पेस्ट इस पिक्चर और डिस्पले इन यूर क्लासरूम वाव वन्डरफुल अभी अपने पापा से कहो के वापके लिए पिचर्ज ले और खुबसूरा चार्ड बना ले इस डैग्रेम का और यह आपने जाके क्लासर इंडियन ओशन फ्रम मेकजीन और इंटरनेट फाइंड आउट डिफरेंस बिट्वीन देम एंड पेस्ट इन यूर स्क्रेप बुक और यह भी आपने देखने जील साइफल मलूक और इंडिस रिवार्ड और इंडियन ओशन के बारे में यह तीन चीजों भी आपने वहां स से हासिल करके कंपेर रीजन करनी है और अपने स्क्रिप बुक में लगाना है वैल डान वाइडिया स्टूडेंस बेस्ट आफ लक अल्ला हाफिज